जो जहारकंड, वेलकम टू एली जी, आजके इस क्लास में 27-28 जुलाई 2023 के कंटेपेट्स को डिस्कस किया जाएगा, इतने सारा सेक्षन तो mandatory है आपको दिया ही जाता है, यानि कि basic structure एक concept जैसा है, चेंज नहीं किया जाता है, बाकी आजका जो मैपडिस में दो इस्टेट्स बाकी आज से क्लास में सारा चीज continue कर दिया गया है, मैपडिस का कोशन में मिलेगा और डिस्टी को भी continue कर दिया गया है, आज के क्लास में देखी ज़्यादा बात नहीं करूँगा, कि बहुत सारा चीज जो ऐसा discuss करने के लिए है, तो आप लोग एंट तक बने रहिएगा, क्लास काफी ज़्यादा informative और fruitful रहने वाला है, बाकी जैसे सीजल के तेहरी कैसा चला है, जुरू बताइएगा, सतहता दिन मात्र बचा हुआ है, बाकी टाइम निकाल कर जो ऐसे आप लोग प्रोपर रिविजन करते रहिएगा, एक ज़क्या होगा ना कि 10-15 दिन बचे गया एक जाम के लिए तो सोचिक एक रिविजन करूंगा, तो वो उसमें अकबक समाझ आएगा, जिसलिए प्रोपर जो आप लोग रिविजन करते चलिएगा, ठीक है, आप टेंसन ने के त्यारी नहीं करना है, टेलिग्राम स्क्रेम जो रहेगा, लिंक को इसका डिस्क्रेशन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ भी आपको पीडियर मिलेगा, और बहुत सवरा चीज़ आपके एक्जाम के लिए से रिलेटेट फूट पूट पूट चीज़े मिलेगा, बाकि वीडियो को लाइक जरू कीज़ेगा, और सेर भी जरू करें, ताकि मोटिवेशन औ चलिए, तो आज के जारकंट के में पडिश में या डिश लिखाती, इसका नेम आप लोग लिखे, और इसके साथ एक कुछ इंफोर्मेशन भी आप लोग को पता हो, तो जरू लिखेगा, पता तो होगा, लेकिन कोई जवाब ही नहीं दे रहे हैं, पता क्यों नहीं दे रह चाहें, पता क्यों पता लिखे, पता क्यों आप लोग दो आपको परवाइट कर दिया गया, उसमें तो चेंज नहीं किया जा सकता है, लेकिन आप जो 24 डिश्टी का मिलने वाला पीडिये उसको सही परवाइट कर जायएगा, और जो कॉम्टिटी में जो डाला गया था पो तो इसको आप लोग अपडेट कर ली जगा ना 2540 किलिम्टर स्कॉयर एरिया है इसलिए इंटरनेट से कुछ ही पढ़ते हैं तो बहुत रा चीना गलत होता है तो इसको आपको वेरिफाई करना होता है तो यह क्लास को स्टार्ट करते हैं बाकि कुछ एक्स्टा इंफ्रमेशन इसमें क्या लिखा जाए तो ठीक है ना तो देख लीजेगा इसका एंसर नभी होगा केंद्री भी स्वेद्याले रांची है जो है उसका नाम है सी युजे यानि कि सेंट्रल उनिवर्सिटी जारकंड 2009 में इसके अस्थापना किया गया था और एक मात्र सेंट्रल उनिवर् स्टेट गवर्मेंट का कोई इसमें अस्थेचेप नहीं होता है सीधे युजी सी के अंतरगात यह कारे करता है डिवर्सिटी कौन है तो वह है बी आईटी मेसरा ठीक है रांची आई देख लीजेगा ये तो हो गया सी युजी जारकंड बाकी एक्स्टाटोज में देख ल जुलाई को विश्व व्याग रदिवस यानि कि ग्लोबल टाइगर डेव सेलेवेट किया जाता है यहां देखेगा 39 जुलाई आने वाला है जो नया इजुकेशन प्लिसी आया लाया गया था उसवाब पैटरन दिखेगा तो फाई प्लस फ्री प्लस फोर राने वाला है इ जो सिक्षा नहीं थी था जो निव जीकेशन प्लिसी है उसको के कसुरी रंगन की रिपोर्ट पर जो हैसे मतलब ही आधारी था उस पर इध्यान रगे गये इसरों के साइंटिश थे फर्स एजुकेशन प्लिसी ध्यान रगेगा लाया गया था 1968 में तो पहला बार कोई पूछ दे आपसे पागी सुन लीजिए यहां पर नोट में जो इजुकेशन है जो साथमा सेडूल में वह कंकरेंट लिस्ट में ठीक है कहां पर कंकरेंट लिस्ट में जैसे को पटका गया था जिसमें इजुकेशन और फोरेश्ट आपको भूलना नहीं है दोनों अभी कंकरेंट लिस्ट में है के कंकरेंट लिस्ट लिए आज आयोग कि देख लीजेगा रादाक्रिशन आयोग यह 1948 का सिक्षा से संबंद है कोठारी आयोग के समद्ध से है 1964 में आया था तो डारेक्ट भी पूछ जाता है आपसे आपसे ने कि जैसे कोठारी आउग का समन्द किस से है ठेक है तो अब कन्फूज जाएगा तो कन्फूज नहीं होना है सिक्षास रिलेटेड है राची बिस्तु विधाला है जारकंड का सबसे पुराना जोयसे बिस्तु विधाला है 12 जुलाई 1960 का जोयसे अस्थापना इसका हुआ था बाकिस राची तो डिसकस कर ही दिया था नेज कोठ नहीं जारकंड विधान सबा में अब विधायक सिर्फ किस भासा में पारित किये जाएंगे हिंदी, अंग्रेजी, संथाली या फिर बांगला आंसर इसका ही है न तो जारकंड का जो प्रथम राज के भासा है हिंदी उसी में जैसे बिधायक पास होगा देख लिजए गया असा की हो रहा था तो जैसे होता क्या है कि अभी जो ऐसे बिधायक को लोटा दिया गया था जो राजबहन है उसके दवारा राजबहन में कौन रहते हैं तो राजबहन रहते हैं तो हिंदी अंग्रेजी अनुवाद में तुरूटी के कारए बिधायक लोटा दिया जाता है उसके चलते देख लोटा देता है तो फिर से पूरा प्रोसेस को करवाना पड़ता है फिर उस पर जो है से सब को समर्थन देगा उसके बाद मतलब दोबारा वह काम हो जाएगा तो बरतमान में जो अब जो एसे बिदयक सिर्फ हिंदी में ही पास किया जाएगा इसाब कुछ द्यान रखेगा तो यह से चार अगस्त तक सुरू होने में की अप्रील में की में में फरवरी मार्ज में कन्फीजन होगा ठीक है ना कन्फीजन नहीं होने चाहिए डिसकस कर चुका हूं बठाएजरा इस्टाटोज में देख लीजेगा जहारकन के जो बरतमान गोवर्नर हुआ और विधान सबागे जो स्पीकर है रविंदर नाथ महतू यह बरतमान में इगार में जो ऐसे स्पीकर है इस सब कुछ ध्यान रखेगा पहले स्पीकर इंदर शिंव नमधारी थे अंसर इसका ए है हिंदे ठीक है तो यह प्रतम राज की भासा है और द्यूति राज की भासा में 16 भासा है ना जहारकन का द्यान रखेगा रीट कर सकते हैं आप लोग यह हैं रविंदर नाथ महतू स्पीकर यह तो पता होगा इस्टेटी का question है लेकिन न्यूज में हार ना था सोहराय को वर पेंटिंग उत्पती कहा हुई थी इसको में इट खोरी में उसके बाद मलूटी में या फिर मधुबन में है और यह एक मिल्टक किया होता है कि सीदे दिवार्प बनाया जाता है तुषणाई नहीं है पांच हजार साल पूराना है सोराइक ओवर पेंटी के बारे मगर ध्यान रखेगा तो याद रखेगा 12 में 2020 को इसको जी आइटेक दिया गया है और जारखंड में जी आइटेक प्राप्त करने वाला एक मात्र वस्तु है इसलिए इंपोर्टेंट हो जाता है और ध्यान रखेगा अगर जेपीसी कोश्चन बनाएगी निया तो इस तरह से कोश्चन आप से पहुच जा सकता है कि जो हैसे जब स्वराइक ओवर पेंटी को जी आइटेक दिया गया था उसमें किस राज के मतलब एक वस्तु को जो हैसे जी आइटेक दिया गया था तो समय तेलंगाना का एक तेलिया रुमाल था ठीक जाँम उसको भी ज्यॅटेक सात में दिया गया था तो इसको याद रखीका जी आइटेक सेलाफ इसको डिए घे गया था तो दिया था यहाद हो तासली यह लिग तेन्हार स्ध़न अप्षर के व posible को माल?」 ठेहाँ इस अब कुछ देख लीजएगा नियूज में निकल्क कि के वारा था पर इधानों पर जादू बिखेरी बिखेर रही स्वराई पेंटिंग पहले। स्वराह पेंटिंग देखेगा तो दिवारों पर किया जाता था आप जो ऐसे स्वराई पेंटिंग वक्ष्ट्र पहने हुए नजर आएंगे और जाने माने यहां पर देखीगा फैसन डिजानर है आसीज इनका पूरा नाम क्या था आसीज सत्यवरत तो भी जो हैसे इस पर जासे काम कर रहे है याने कि आने उले दिन में आपको बस्त देखने हैं कोई मिलेगा मार्केट में इसलिए जो एसे सरा स्चीन निकल कर आ रहा था तो सारा चीज ध्यान लखेगा कोवर आपको पता है नो क्या होता है कोवर मतलब होता है गुफा और वर मतलब होता है दुल्हा ठीक है ना इस सब कोशन पूछा जाता है नेश कोशन आता है इन में से किस महिला खिलाडी का चैन महिला F.I.H. होकी जूनियर विस्व कप के लिए नहीं हुआ है दिपिका सोरेंग, महिमा टेटे, रोपनी कुमारी या फिर निकी प्रधान साई एंसर डी है ना निकी प्रधान का चैन नहीं किया गया था F.I.H. होकी जूनियर विस्व कप होने वाला है उसके लिए ठीक है तीन प्लेयर्स हैं दिपिका सोरेंग, महिमा, टेटे और रोपनी कुमारी काफ में पूटेंट निकी निकील कर आ रहा है देख लीचे का जो F.I.H. होकी जूनियर विस्व कप होने वाला है महिला होकी जूनियर विस्व कप होने वाला है नमवंबर में उसके लिए बाकि एक्स्टर डोज में याद देखेगा हाल में सुपर मिनिट कोशन है महिला होकी जूनियर विस्व कप 2030 कौन जी था? भारत किसको राया गया था? दक्षिन कुरिया को और यहाँ पहला किताब था भारत का होकी में और यहाँ पे जो तीनों प्लेयर थे यह दो देख रहे हैं आपको दिपिका सोरेंग, महिमा टेटे और ओपिक मारे तीनों प्लेयर जो थे टीम का है साथी इसलिए इवेंट काफी अधा इंपोर्टेंट हो जाता है तो किसी तरसे कोशन पूछें तो कंफ्यूज मत होईएगा निकी परधान का चैन इसके लिए नहीं किया गया था निकी परधान खुटी के निवास्तिया ना इचे ध्यान रखेगा और ये जो हैसे ओलंपिक में खेलने वाली पहली जो हैसे होकी खिलाड़ी है जहारखंट से नेच क्वेस्टन है चैन जहारखंट के एक इस जिले में सबसे ज़्यादा जहारखंट आंदलनकारी चिलिए गया है अभी दे लास्ट लास में आपको डिसकेस किया था मुख्य वंतरी ग्राम गाड़ी हो जना यहाद है किसी को यह भूल गया है तो उसमें आपको डिसकेस किया गया था कि पता चला कि जो देवगार उसमें सबसे ज़्यादा जो हैसे आंदलनकारी है और इंटरेस्टिंग बात यह बता हूं जो आपको पता होगा 12 जून बारा जून नहीं था न यहाद रखेगा इसे परसमिना पढ़े होंगे तो सबसे ज़्यादा देवगार में जो हैसे आंदलनकारी जो हैसे चिनहित किया गया है यहाद देख लीजएगा कूल जो हैसे जारकट में 413 जो हैसे आंदलनकारी जो हैसे चिनहित किया गया है जिसमें देखिएगा यहाँ पर तो सबस्यादा 132 जो हैं से देवगर्स निकल कर रहा है फिर राची में 47 उसके गिरीटी में 43 है गुंबला से 33 है फिर 29 है तो यह सब जो हैं से कुछ डेटा है तो कम से कम 5 जो हैं से यहाँ पर ओर लगाने के लिए कर JPCS exam में आये तो ध्यान आंदुलनकारियों या उनके आस्रीतों को अगर आंदुलनकारी का डेथ हो के आओगा तो उनको आस्रीतों को जो है से सरकार पेंसन देगी या फिर अन्य जो सुभिधाया सरकार प्रभाइड कराती हो वह प्रभाइड कराएगी तो यहाँ पर कोई confusion नहीं रहा होगा सबसे देटा निकाला गया वह ग्री, कारा और आपदा परबंधन विभाग के दोरा सारा डेटा जो है से जो निकाला गया था यह जितना चिनित किया गया था यह डिपार्टमेंट काम किया है ना ग्री, कारा और आपदा परबंधन विभाग ठीक है न कोई दिकत पढ़ लीजेगा निश्टादा आए ज़ारखंड में हर्स जोहार पार्थे करम कितनी कक्षा के बिद्यारतियों के लिए शुरू किया गया थी एक से आठ, छे से आठ, नौ से बारह फिर एक से बारह ति जो हार्स जोहार पार्थे करम था वह कक्षा एक से बारत तक के विद्यार्थियों के लिए सुरू किया गया था अब यह सरकारी स्कूल के विद्यार्थियों के लिए सुरू किया गया था अब यह बात कर लेते हैं क्या है हर्स जोहार पाठे करम बच्चों को नकरात्मक भावना होता है उससे उन्भू से उबारना है जटिल समस्याओं को हल करना है देखएक दौ 놈 करें एक दूसरे के साथ सकरात्मक समख मना कर एक और कोई प्रोब्लम आ रहा है तक उसको कैसे आपका माइंड को औरियेंट करके रखना है ताकि वह जट्यों से जड़ समस्या हो सोल्व हो सके तिसको दो साल पहले यानि कि 2021 में इसको शुरू किया गया था इची ध्यान की गई जो पार्टे करम है राज्य के औसी उतक्रिष्ट आपको पता होगा जो ज्राज ज्रकन में ज्रक्रिष्ट विध्याले ज्यास के साथ विध्यालों में लागू है तो सद्यान रखेगा यह जो पार्टी करम है हर्स जोहार पार्टे करम उसके बारे में ट्र likes and mix Jones करता हुए यहां पर लाप लाइने जिक टाता यह उन्लाइन दिया जाता है घो नमक्तिक है कılar जरगेउन करा रहा है यह बलशिक से शौर्भण ओंगे अब यहां पर लेकर आया हूं तो विस्वा हेपिटाइडिस दीवर्स 28 जो ऐसे जुलाई को मनाया जाता है पूरा हेपिटाइडिस के बारे में यहां पर बैडटा दिया गया है सुनिए का ध्यान से जो थीम इस वर्स 2013 ले रखा गया है वो लिखा गया है वन लाइप वन लिभर लिखा लिजए था वे का एक ही होता है और या तरह रहे हैं तो यह संक्रमित जल है सभी संक्रमी भोजन है सहरा पी रहे हैं ठीक है गुटका ति रेंगा है सब खार रहे हैं दुसरा बात है कि यह संबंध होता है उससे भी होता है प्लस में अगर मतलब जो एक स्रीन से बार-बार किसी को लगा जा रहा है उससे भी जो ऐसे यह बीमारी फैल सकता है तो यह रखेगा इस बीमारी का जो कारण है वायरस है जैसा कि पहले बोल चुगा था इसमें लीभर यहां पे लिगा करने का लग्ष है यह था रखा इसे निर्मान वर्स से निर्मान वर्स है 2022 में लगहर बोला जा रहा कि 400 पोड़ो रुपया इस पर खर्च किया गया था, देवगर एरपोट के लिए, पूस का फुलपो में या दखेगा, यह होता है, पॉइंट अप सेल, देखे जारकर ना पूस घोटारा ना हो, यानि कि जो मान लेते हैं कि कोई योजना सरकार का है, तो किसको आप लोग से समान दे चुका है, यानि जो PDS होता है, पॉइंट इसको इसको जो है से भाड़े पर चलाया जा रहा था, और इसमें निउज निकल कर एह आ रहा था, कि इसको जितना खरीदने में खर्चा नहीं होता, उतना ज्यादत इसका रेंट चला गया, समयरे बात को, यानि कि इसका जो गोटाला इसमें आया है, तो जारकन में आप लोग देखिएगा ना, तो मतलब किसी दिन का निच वर उठाकर देख लिए, गोटाला तो आपको जरू मिलेगा, इतना जगा कर अपसन यहां पर आपको बात किया था, गोटाला आपको जरूरी देखने को मिलेगा, ऐसा जार आपको जरूरी देखिएगा निच में आ रहा था, जारकन इजुकेस, जारकन कॉंसी लॉप एजुकेसर सेच एंड ट्रेनिंग होता है, एन सी आटी का फुल परमी सिरस्ट से होता है, एन लगा दीजे, बाकिसारा राची सेम है, एन फोर नेशनल, देख लिए यहां पर ए जगा इंपोर्टेंट मुझे नहीं लगता है कि ज्यादा है, ठीक है कि जाम में इसको पूछा जाए, सिकारी पाड़ा के पूरु विरायक थे जिनका नाम था डेविड मुर्मुना, तो पचासी साल के थे अब इनका नीधन हो गया है, तो आप से पूछा जा सकता है, सिका सारी पाड़ा जो ऐसे प्रखंड है, ठीक है, और यह जो प्रखंड है हुआ दुमका डिस्टिक में है, ठीक ना, चलिए, सिकारी पड़ा के पूरु विधायक थे, डेविड मुर्मुन, तो अब इनका नीधन हो गया है, ध्यान रखिये का, अब यहां पे नेशनल और इमपी आई तो आया ही था, अभी एक रिपोर्ट निकल करा रहा है, सुनिएगा, देश के कूल निर्यात में 10 जिलों के हिसेदारी 38% है, यानि कि मात्र 10 जिलों ऐसे हैं, जो की पूरे भारत का 38% निर्यात में जो ऐसे हिसेदारी है, तो देख लिजगा यहां पे 10 जिलों क परशेदारी 38% है, देश के 100 जिलों का से निर्यात मात्र 84% होता है, 100 जिलों से 19 74% और लगवब बुला जाता है, कि ज Andrea ठारी झीलों है, तो अगर अट कीजेगा, तो 6680 ज़ phd छाला जा रहा है, तो इतना जिलों का से मात्र जो ऐसे 16% निर्यात हो रहा है, तो मार्याट सो जिलो से 84% और पांतर शोली परसेंट दॉária हुआ है तो खाई बहुत ही ज्यादा है सबसे दिख निर्जात किừ जिले से हो रहा है तो जामनगर कहां पर है तो यह गुज्रात का डिस्टिक है बारह पॉंट आट परसेंट रिया देखेगा इस्टेटिक मतलब जो जिनरे स्टडीज होता है उसमें भी पूछा जा सकता है देख लिए जब गुज्रात से सब्सक्राद नेडियात के जार असब महाराष्टा से उसका तमिलनाडू है करनाटका है और उसके बाद यहां पर उतर परदेश है तो टॉप फाइप इस्टेट उसमें तो तिरासी में ग्रैंड मास्टर बने है अदित सामत इनके बारे में ध्यान लगी को नेश्टा दक्षिनप्रिका के अगले उचायूकत अभी बनाए गया है प्रभात कुमार नाम उचायूकत हाइक कमिस्टर बोला जाता हाइक कमिस्टर आप लोग कॉमन विल्स न तो ब्रेटेंज जी सुगुलाम बनाकर रखा वहीं पे आपको देखने हूं मिले है कोमन वेल्ड और वहीं पे जैसे हाइई कमिस्टर वर्ड यूज किया जाता है रैधानी सका सीओल है मुंद्रा यहाँ पे रैंड यूज किया जाता है यहाँ पर दक्षिन अप्रिका है यानि कि South Korea नोर्थ Korea का own है ने देखी जगा workboard workboard जो हैसे एक statutory body है 166 में जैसे इसको इस्टेलिस किया गया था अब निजमिनिकल करेशी लिए आ रहा था कि जो आंधरप्रदेस का workboard है वो आमधिया समधाय के बोल रहा था मतलब बोला गया उसके दोरा मुस्लिम है ही नहीं यानि कि गैर मुस्लिम इसको करार दिया गया था तो जो भारत के जो अल्फ संख्यक मामलों के मंत्री है जिनका नाम है इसमिती जुबिन इरा ने और बोला है ते कि आपका कोई हक नहीं है कि आप किसको जो ऐसे मुस्लिम बोले या फिर मुस्लिम नहीं बोले तो चलिए यह सब कुछ न्यूज में आ रहा था दियाने के बारे में एक श्रुट्री बोड़ी है 1964 में इसको इस्टेवलिस किया था कि इस बारे में देख लीजेगा इस भी कह रहा है कि भारत इस सबसे बढ़ी आशिवलadata हो कि 2027 ठीक है चली किसके किसके बाद होगा सबसे बढ़ी अर्थ Jağer्मनी आगे ए कर वि कि च Spaceoqu बड़ी अर्थ बास्ता बने थे ना ध्यान रकCloud में अरुंधति वटा चारे हैं इसको याद देखेगा 1955 को जो ऐसे SBI को फोम किया गया था ना पहले इसको Imperial Bank of India के नाम से जाना जाता था ने देख लीजेगा ACN Youth और Junior भारत ओलन चेंपिरिंशिप होने वाला है गोतम बूत विस्विद्यालाई में तो पहली बार इमेजबानी कर रहा है ACN Youth and Junior इसको भारत ओलनों को बुलीगा Weight Lifting Champions ठीक है? तो ध्यान रहा है गोतम बूत विस्विद्यालाई में होगा ग्रेटर नोड़ाई याने की UP में होगा पहली बार इमेजबानी कर रहा है भारत तो इम्पोटेंट रहेगा गेम शुरू हो जोगा है ना 28 से ही था तो इसका result निकल कर आएगा तो डिस्कस किया जागा ने इस क्लास में फीडे रेटिंग लेने वाले दुनिया के सबसे युवा खेलाडी हैं तेजस थिवारी उत्राखंड के है माधर तरह पांच साल की उम्रमेन इंको फिडेल जैसे रेटिंग दिया गया है … इनका है देवेस उत्मन राइधाने इसका वीलियनिसस हा है और मुदरा यहाँ पी यूरो चलता है याणिए या ये- योरोड का कंट्री है ठीक है मेँ एक बुक है सी डिवोशन ओफ कॉलरस जो की अनीता भरत साउ हैज डिववोशन ओफ क्वलर्स अनीता भरत सां हैं डून्या की पहली माज्च रोबर्ट प्रेस काुन्फरेंच watch अभी जेमेवा ठीक है तो जिन्हों तो पता हुआ कहां पर है तो यह स्यूट जर्लैंड में है अंडर 21 यूरोपियन चेम्पेंशिप 2013 किसके दोर जीता गया था अभी हाल में तो इंग्लेंड के दोर जीता गया था इस पेन को जो इसे हराया गया था और देखेगा तो यह अंडर 11 जो यूर फटेंगे अभी देखेगा तो जो जो रोजे पें है जैद आ इसने पहला इंटर्णेश्ट होव आई जा रहा है और या महराष्टा में है ठीक है इसलिए महराष्टा को आज मैप में लिए गया था चलिए तो यहां पर देख सकते हैं महराष्टा इधर और इभिन सी से इसका गोंड़ी लगता है तो अगर महराष्टा का अब देखी कद इसको कितने इस्टिट टच करते हैं तो यहां एक गुजर यहां पर देखिए गोवा भी है तो टोटल 6 स्टेट जो है महारास्टा के बॉर्डर को टच करते हैं इसको ध्यान रखेगा बगी यहां पर कुछ-कुछ नेशनल पार्क है संजाय गांती नेशनल पार्क है उसका पांच नेशनल पार्क का भी कुछ हिसा यहां पर पड़ता ह महारास्टा में पड़ता है तो डोबा अंधोरी टाइगर रिजर्ब यहीं पर है और चंदोली जो है से नेशनल पार्क है तो सब कुछ ध्यान रखेगा और इसका कैपिटल पता होगा मुंबई है साथ टापों का इसको नगर कहा जाता है और भारत का सबसे बड़ा बंदर और भारत की आर्तिक रखोनी है यहां है करनेख और डी जगा है जिसको औरें सिटी के नाम से जना जाता है और और होगि यह महारास्टा के दूसरी रखानी यह तो क्या उत्ते बशेर आधानी कहुं से है श्यकैं hall does it को नो और गढए jale home को से है नेश कौन सा था अंध्रापर्देश को देख लीजे इसका बुर्डर कहां कहां पर टच करता है इधर आपका है तमिल नाडू उसके बाद तेलंगाना उसके बाद उडिसा तो टोटल एक दो तीन चार पांच शिट के सीमा इसका लगता है अंध्रापर्देश ठीक है ध्यान जाएगी है विसा का पटनम ना कि विंके टेस्वर नेशनल पार्क यहां पर एक देखने को मिलेगा और विस बहुत सब्सक्राइब कर आया है तो इसके वर हम कुछ इंप्रमेशन आप लोग ध्यान रखेगा बाकि जो आप लोग सीरी हरी कोटा का नाम सुनते है वह आंध् परदेश में पढ़ता है ठीक है याद रखेगा वहीं पे एक द्विप है हो गया महारास्टा और अंध्रपरदेश तो देख लीजगा थोड़ा वड़ा जनकारी आपको दे दिया मैप मैप से कोचन आप पूछा जा सकता है इसलिए लोकेस्टन आपको मैं दिखा रहा हू चली एडड़ एलेमेंट आपको पता है आपको क्या होता है नाम है सर फ्रेडरिक बेंटिंग ठीक है एप बेंटिंग के नाम से सुने होंगे आप लोगी तो सुने ने होंगे फ्रेडरिक तो एप बेंटिंग के नाम आप लोगी सुने होंगे और चार्ल्स बेस्ट इनका पोजिने के द्वारा किया गया था, इंपोटेंट पॉइंट यहां पे सब फालत चेट डिसकस नहीं करूंगा, इंपोटेंट यही रहेगा कि इंसुलीन आखिन करता क्या है, तो इंसुलीन जो ऐसे ब्लड में जो ऐसे सुगार है, उसको कंट्रोल करता है, यह जो ऐसे सुगर नोर्मल रहना चाहिए, ठीक है, उससे कम हो जागा तो भी दिकत है, ज्यादा सुगर भी दिकत है, तो हाई सुगर करता है इंसुलीन और लो सुगर करता है गुलुकाकॉन, तो दूनों हार्मन को आप लोग या दखिएगा, दूनों जो ऐसे पैंक्रियाज सुगर करता है, तो यहां सब इनके बार में आपको रिट करना होगा, रिट कर लीजेगा, मुझे क्या बताना था, वो मैं डिस्कस करता हूँ, देखिए यहां पर लिखा हुआ इंडियन रिपबलिकन आर्मी, तो इंडियन रिपबलिकन आर्मी का जो गठन था, 1930 में किया इस यहां देखेगा, और परसंते सूर्य सेन, इसलिए इसको लिया गया था, इसको बार में डिट कर लीजेगा, बाकि यहां पर इंडियन रिपबलिकन आर्मी के बार में आदेखेगा, इसका अट्रों 1930 में जैसे किया गया था, सूर्य सेन के द्वारा, बाकि यहां पर देख लीजेगा, आस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या ने रखी थी प्रतम विस्वजुद की नहीं, तो आपको पता होगा, आस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या हुआ था, वहां इसे जो हैसे प्रतम विस्वजुद स्टार्ट हुआ था, तो इसे चोद में ले लिया और पर्थम 20 स्वजुद छेड़ गया इंपोर्टेंट पॉइंट यहां पर यह रहाता है कि जो पर्थम 20 स्वजुद है वह सुरू कब सब्सक्राइब तक चला तो यह अठाएज जुलाइज को सुरूबा तो जो कि आपको पता है अठाएज जुलाइज को डिस जो कंपनी जो कंपनी है उनका नाम है नाम है स्पेस इलोन मस्का तो ट्यूटर को आपको पता हुआ है तो यहां पर इसको एक्स बैठा दिया है तो नया लोगों देख लीजेगा अभी नाम जो हैं से फेस्बुक का मेटा किया गया था यह भी कुछ याद रखिएगा ट्यूटर को 2006 में लॉंच किया गया था ना इसा पुछ त्यान रखिएगा ट्यूटर का भी बरतमान में देखेगा यह भी याद रखिए उली जी है पहले वर्ड लिमिट था 140 वर्ड अब जो हैसे दूगना कर दिया गया था इतना वर्ड जो हैसे पर ट्विट कर दिया गया है अब ज्यारकन मैप पटीस का कोशन इसमें चार जिले हैं लोहरदागा पूर्वी सीवं गोड़डा और कोडर्मा तो इसको आपको दक्षिन से उतर के करम में आपको व्योस्तित करना है तो सबसे पहले कौन आएगा आए सबसे पहले पूर्वी सीवं है तो कम से गाव तो कुलहान प्रमेंडल का तीनों डिस्टिक पता होना चाहिए सबसे दक्षिन साइट में इधर ही पड़ता है तो यहां पे सबसे दक्षिन में आ रहा है पूर्वी सीवं यानि कि इस सबसे पहले आएगा उसके बाद सबसे दक्ता है तो देख लीजेगा पूर्वी सीवं आएगा उसके बाद लोहरदागा उसके बाद को डर्मा और इसका बाद इससे कि आपको कर ले ना है तो मैं आप लोग को बार बार दिखा रहा हूं ताकि मैं को रट जाना चाहिए और आप लोगनावार जो तीन तो आपको रट गया होगा, पलामोगाड़ लातेहार, पलामोगोड़ परमंडल, उसके बाद सराय के लखरसावाद, वे सिबुम, ए सिबुम, कुल्हान परमंडल, और इसके बाद ये तो आपको रट गया होगा, इधर, सिमडेगा, गुंबला, लोहर्दगा, राची दक्षिन शोड़न अकपूर और उद्री शोड़न अकपूर हो गया चत्रा हाजारीबा कोड़ार्मा गिरीडी बोकारो धनबाद टूटल साथ दिस्टिक और उसके बाद संताल पढ़न टूटल 6 डिस्टिक जामतड़ा देवगर दुमगा उसका गुड़डा पाकुल और साह टूटल 6 डिस्टिक टूटल 24 हो गया तीतर से आप लोग याद रखीएगा ठीक है मैप को देख लीजेगा सरा याद रहना चाहिए लोकेशन कौन डिस्टिक कहां पर है कोई भी हजारो कोशन बने ता आप से बन जाएगा ठीक है अब आता है जो आपको डिस्टिक पुछा पड़े हैं थोड़ा याद है तो इस दिन नार्वे और एडमंड हिलेरी जो सबलता पूर्वक एवरेस्ट की चढ़ाई किये थे ठीक ना इसलिए डेट इंपोर्टेंट है तो 39 माई को भूलिएगा नहीं तो उस दिन 14 डिस्टिक को फोम किया गया था और 1991 में तीन परिश्ट की संख है 1474 है यहां पर एक मुनिस्पल कॉर्परास कॉंसिल भी है एक देखी का तो यह स्मॉलेश्ट परलिमेंटरी एरिया है निकि सबसे चोटा जोह से संसदी चेत्र चात्रा को कहा जाता है इसको दिहाना के और सबसे बड़ा संसदी चेत्र कौन सा है सबसे इसको ना चात्रा को आप लोग इंटर्नेट पर जाकर सच किजे चोटा नागपूर का परवेश्ट द्वार किसे कहा जाता है कि जड़ा सर्ज देखिए का उन्हें प्लाम निकल के आता है तब गलब डालके रखे हैं लेकिन सही एंसर इसका जो है चत्रा होगा ठीक है प्ल यहां पर इट खोरी जो एक बुद्धिस साइट है ठीकिना हुआ चत्रा में ही है तो इट खोरी यहां देखिए कि पूछा जा सकता है बद्रकाले टेंपल आपको जो कोई जो की हिंदुजम से है जनिजम से भी है और बुद्धिस्ट है यानि कि तीनो धर्म से रिलेटेड है या भी ऐसे आपको बकसर और महारी महातीरिवर की किनारे चत्रा में ही नहीं देख लीचेगा यहां पर एक गोओधे हें के दिन मैर सुमयर है उसके बाद मालुदा है उसके बाद सकासिन वाटरफॉल आर वाट Rs.ध टैसे में हुट ने इस थासा चीज हो गया गे चात्रा को मैप में देख लिया आपने ठीक है पहले भी दिखाया थे आज भी देख लिजे यह कहां पड़ता है तो यह जैसे नूर छोटा नाख पुने पड़ता है जो कि सबसे बड़ा प्रमंडल है चात्र कांट इसको यहां पर आपको उजयाद से बस और इदर भी द्राटता है चारकन के दस जिल्यों से टर्श करते हैं कुछ मैप में भी हो गया और सारा इन्परमेशन परभाइट करा दिया गया इसको जो हैसे आपको पूमिटी टैब में चेशेर किया जाता है तिलना पिसको शेर नहीं करता हूं कि यह जो ऐसे आपको PDF में ऐसे मिलेगा लगबद देखीएगा तो 18 डिश्टिक अबर हो चुका है तो क्लास कैसा रहा मजा आया फिर नहीं है फिर टाइम पास हो गया जरू बताइएगा अच्छा लगा हो तो लैग जरू कर दिये होंगे अब तक और सेर भी जरू करें तक कि किस तर मोटिपेशन साइटी में आगे बढ़ते रहना चाहिए मिलता है फिर कल जारखंट जीके के साथ जारखंट जीके अभी सारा पार्ट्स आप लोग जरू देख लीजएगा एक जैसे उभी काफी आपके लिए फूट फूल रहेगा ठीकिन अब बहुत डीटेल में कवर किया हूं ठीक है हरे क्लास में देखेगा एक क्लास तो लेता क्ला देखे एक व tips य कैहीं के जाएंग ठीक सारक है टार्टी सेठी की में देखेगांग जारखंग है तो